आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है, what is the commonly used name for the power plant located near Mumbai? तो Mumbai के पास कौन सा पावर प्लांट है और वो किस नाम से फेमस है? तो देखो, पावर प्लांट्स क्या होते हैं बेसिकली, ये किसी भी टाइप की एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, और इस एनर्जी को एक प्रोसेस की मदद से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, और इसी पूरे प्रोसेस को करने वाली मशीन्स जो होती हैं वो पावर प्लांट्स कहलाती हैं। इंडिया में बहुत सारी जगहों पे पावर प्लांट्स एग्जिस्ट करते हैं और बहुत सारे वैरायटी के एनर्जी के ऊपर काम करते हैं। कोई विंड एनर्जी पे काम करता है तो कोई थर्मल एनर्जी पे काम करता है। तो हमें बताना है Mumbai के पास जो पावर प्लांट है उसको किस नाम से जाना जाता है। क्या वो बार्क है, क्या वो टी आई एफ आर है, क्या वो टाटा पावर है, या इनमें से कोई नहीं है? तो ना वो बार्क है ना वो टी आई एफ आर है, वो है टाटा पावर। आप लोगों ने काफ़ी फेमस इसका नाम सुना भी होगा। टाटा पावर एक बहुत ही फेमस आप बोल सकते हो ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जो हमारे इंडिया में बहुत सारी जगहों पे पावर को हैंडल करती है और इसको काफ़ी सारे पावर के राइट्स भी दे दिए गए हैं। इनफैक्ट अगर आप लोग कई बार नोटिस करोगे तो आपको ना अपने टाटा पावर के बिल्स भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। आपके जो इलेक्ट्रिसिटी बिल्स आते हैं उनमें से कई सारी जगहों पे टाटा पावर के बिल्स आते हैं इंडिया के अंदर, ठीक है। तो इससे हम लोग को समझ आ जाता है कि काफ़ी बड़ा पावर प्लांट है और ये Mumbai के पास मौजूद है। तो आई होप ये क्वेश्चन सबको समझ आ गया होगा और इसका आंसर टाटा पावर भी सबको पता चल गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।